Hello friends, welcome to RVC classes. आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ के लिए समाजशास्त्र, भारतीय समाज एक परिचय। जो हमारा टॉपिक रहेगा भारतीय समाज एक परिचय। इस चैप्टर के हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो कि 2021 के बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। ये प्रश्न अक्सर बोर्ड में पूछे जाते हैं। तो आइए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन रहेगा, भारत के राष्ट्रीय एकीकरण की मुख्य समस्याएं क्या हैं? जो भारत का राष्ट्रीय एकीकरण है उसमें उत्पन्न होने वाली प्रमुख समस्याएं क्या हैं? तो इसका आंसर रहेगा क्षेत्रीयवाद, पृथक राज्य की मांग, भाषाओं में विभिन्नता तथा आतंकवाद। ये सभी भारत के एकीकरण में रुकावट पैदा करते हैं। इन समस्याओं के कारण अक्सर दंगे, हड़तालें तथा परस्पर विरोध होते रहते हैं। दूसरा क्वेश्चन रहेगा, अन्य विषयों की तुलना में समाजशास्त्र एक भिन्न विषय क्यों है? अन्य विषयों की तुलना में समाजशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसके माध्यम से कोई समाज के बारे में कुछ जानता है। अन्य विषयों की शिक्षा हमें घर, विद्यालय या अन्य स्थानों से प्राप्त होती है, जबकि समाज के बारे में हमारा अधिकतर ज्ञान बिना किसी सुस्पष्ट शिक्षा के प्राप्त होता है। समय के साथ बढ़ने वाला यह अभिन्न अंग की तरह है जो स्वाभाविक तथा स्वतः स्फूर्ति तरीके से प्राप्त होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, समाज के आधारभूत कार्य क्या हैं? जो समाज है उसके आधारभूत कार्य क्या होते हैं? तो आधारभूत कार्य हैं सदस्यों की नियुक्ति, सेवाओं का उत्पादन तथा वितरण, आदेश का पालन, विशेषज्ञता। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा चौथा हमारा जो क्वेश्चन रहेगा, सामाजिक संरचना से आप क्या समझते हैं, उसके तत्व। महिला तथा पुरुष, विभिन्न प्रकार के व्यावसायिक, वयस्क तथा बच्चे तथा धार्मिक समूह इत्यादि, बच्चे, माता पिता तथा विभिन्न समूहों के मध्य अंतर संबंध। अंत में समाज के सभी अंग मिलते हैं तथा व्यवस्था अत संबंधित तथा पूरक अवधारणा बन जाती है। भ्रमित करने वाले समाजीकरण के द्वारा हमें बचपन में सामाजिक मानचित्र क्यों उपलब्ध कराया जाता है? नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, सामुदायिक पहचान क्या है, इसकी विशेषताओं का वर्णन करो। सामुदायिक पहचान क्या होती है, इसकी विशेषताएं क्या हैं, आप पढ़ सकते हैं। यह जन्म तथा संबंधों पर आधारित होता है, न कि अर्जित योग्यता अथवा निपुणता पर। जन्म आधारित पहचान को आरोपित कहा जाता है क्योंकि इसमें व्यक्ति विशेष व्यक्ति विशेष की पसंदों का कोई महत्व नहीं होता। यह वस्तुतः निरर्थक तथा विभेदात्मक है। इस प्रकार के आरोपित पहचान आत्मनिरीक्षण के लिए बहुत ही हतोत्साहित करने वाली हैं। समुदाय के विस्तारित तथा अतिव्यापी संबंधों के संबंध जैसे परिवार, रिश्तेदारी, जाति, नस्ल, भाषा, क्षेत्र, अपना धर्म विश्व को अपनी पहचान बताता है तथा स्वयं की पहचान की चेतना पैदा करता है कि हम क्या हैं। इसकी विशेषता है समुदाय हमें भाषागत तथा सांस्कृतिक मूल्य सिखाता है जिसके द्वारा हम विश्व को समझते हैं। फिर है आत्मवाचक क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा सातवां, आत्मवाचक क्या है?
आत्मवाचक से अभिप्राय है समाजशास्त्र हमें यह सिखा दिखा सकता है कि दूसरे हमें किस तरह से देखते हैं। आत्मवाचक का मतलब होता है कि समाजशास्त्र हमें यह दिखा सकता है कि दूसरे हमें किस तरह से देखते हैं। यह आपको सिखा सकता है कि आप स्वयं को बाहर से कैसे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, आठवां रहेगा, समाजशास्त्र व्यक्तिगत परेशानियों तथा सामाजिक मुद्दों के बीच कड़ी तथा कड़ी तथा संबंधों का खाका तैयार खींचने में हमारी मदद कर सकता है, चर्चा कीजिए। तो सी राइट मिल्स के अनुसार समाजशास्त्र व्यक्तिगत परेशानियों एवं सामाजिक मुद्दों के मध्य कड़ियों एवं संबंधों को उजागर करने में मदद कर सकता है। व्यक्तिगत परेशानियों से मिलकर का तात्पर्य है कि वे अनेक प्रकार की व्यक्तिगत चिंताएं, समस्याएं या सरोकार जो सबके जीवन में होते हैं। दस नौवां क्वेश्चन रहेगा, किस प्रकार से औपनिवेशिक शासन ने भारतीय चेतना को जन्म दिया, चर्चा कीजिए। तो इसमें आपको पॉइंट लिए लिखे हुए हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा दसवां, औपनिवेशिक शासन द्वारा अपनी शासन व्यवस्था को सुचारू बनाने के लिए कौन-कौन से कदम उठाए गए। औपनिवेशिक शासन जो था उसको अपनी शासन व्यवस्था सुचारू रूप से बनाने के लिए कौन से कदम उठाए गए, तो कौन-कौन से कदम उठाए गए थे। फर्स्ट रहेगा पॉइंट इसमें, उत्पादन के क्षेत्र में नई यांत्रिक तकनीक का इस्तेमाल, व्यापार में नई बाजार व्यवस्था की शुरुआत, परिवहन तथा संचार के साधनों का विकास, अखिल भारतीय स्तर पर लोक सेवा आधारित नौकरशाही की का गठन और लिखित तथा औपचारिक कानून का गठन। ग्यारहवां जो क्वेश्चन है बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगा, ये ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है और दो मार्क्स में पूछ लिया जाता है। किन समाज सुधारकों ने भारत में ब्रिटिश उपनिवेश काल के दौरान समाज सुधार आंदोलन चलाए? मतलब भारत के समाज सुधारकों के नाम बताने हैं आपको। तो कौन से हैं? बाल गंगाधर तिलक, राजा राममोहन राय, ईश्वरचंद्र विद्यासागर और महात्मा गांधी। बारहवां क्वेश्चन है, उन प्रक्रियाओं का वर्णन कीजिए जो ब्रिटिश उपनिवेश काल के दौरान प्रारंभ की गई थी। तो कौन सी प्रक्रियाएं हैं? यह वह समय था जब भारत में आधुनिक काल का प्रारंभ हो चुका था तथा पश्चिमीकरण, आधुनिकीकरण, औद्योगिकरण की शक्तियां भारत में प्रवेश कर चुकी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन रहेगा, समाजशास्त्र तथा अन्य विषयों के बीच मुख्य अंतर को स्पष्ट कीजिए। समाजशास्त्र तथा जो अन्य विषय हैं उनके बीच क्या अंतर होता है, आपको इसका आंसर बताना है। तो फ्रेंड्स इसका आंसर लिखा हुआ है, आप पढ़ सकते हैं। समाजशास्त्र एक ऐसा विषय है जिसमें कोई भी शून्य से प्रारंभ नहीं होता। इसमें कोई भी शून्य से प्रारंभ नहीं होता क्योंकि हर किसी को समाज के बारे में जानकारी होती है, जबकि अन्य विषय विद्यालयों, घरों तथा अन्य जगहों पर पढ़ाए जाते हैं। दूसरा पॉइंट रहेगा, चूंकि जीवन के बढ़ते हुए क्रम में समाजशास्त्र एक अभिन्न हिस्सा होता है, इसलिए समाज के बारे में किसी को जानकारी स्वतः स्फूर्ति तथा स्वाभाविक रूप से प्राप्त हो जाती है। दूसरे विषयों के द्वारा छात्रों से इस प्रकार के पूर्व ज्ञान की अपेक्षा नहीं होती।
नेक्स्ट पॉइंट रहेगा, समाजशास्त्र से समाज के विषय में बहुत कुछ जानते हैं जिसमें हम रहते तथा अंतःक्रिया करते हैं। जहाँ तक दूसरे विषयों का संबंध है, इसमें छात्रों को पूर्व जानकारी नगण्य होती है, मतलब न के बराबर होती है। और लास्ट पॉइंट रहेगा इसका, यद्यपि इस प्रकार की पूर्व जानकारी अथवा समाज के साथ प्रगटता का समाजशास्त्र में लाभ तथा हानि दोनों ही है, पूर्व जानकारी के बिना दूसरे विषयों के संबंध में लाभ तथा हानि का ही का प्रश्न ही सामने नहीं आता। तो फ्रेंड्स, ये थे महत्वपूर्ण तेरह प्रश्न जो कि चैप्टर फर्स्ट से लिए गए हैं समाजशास्त्र के। ठीक है, चैप्टर फर्स्ट से लिए गए हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको समझ में आ गए होंगे। इसी प्रकार के और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के लिए हमारे साथ बने रहें और अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दें ताकि आपको आने वाले जो नेक्स्ट वीडियोज हैं उनका भी नोटिफिकेशन मिलता रहे।